आज का पंचांग आज का राहू काल रहेगा सुभह 7 वजकर 9 मिनिट से सुभह 8 वजकर 55 मिनिट तक, आज का दिशा शूल पूर्व की तरफ रहेगा तो पिलहाल पूर्व दिशा की ओर यात्र टाल दें। आज विशेश क्या है? आज विशेश है प्रदो शुवरत। आज का महा उपाय है, मेश राशी वालो आज आपका दिन अच्छा रहेगा, रुका हुआ धन वापस मिल सकता है, मित्रों और परिवार जनों के साथ समय बितेगा, आर्थिक थिती भी बेहतर रहेगी. मित्रों राशी वालो आज आपका दिन शांदार रहेगा, व्यापार में साज़धारी से लाब होगा, लवमेट का पूरा सहयोग मिलेगा, आप सामाजिक कारियों में बढ़ चड़ कर हिस्सा लेंगे. मित्रों राशी वालो आज कोई शुब समाचार मिल सकता है, आपके मन में किसी की मदद करने का भाव रहेगा, किसी धार्मिक स्थल की यातरा पर जा सकते हैं, सुडेंट्स का पढ़ाई में मन लगेगा. करक राशी वालो आज आपका दिन सामाने रहेगा, उधार के लिन दिन से बचना आपके लिए अच्छा रहेगा, साथी रिष्टों में संतुलन बना कर चलने की जरूत है, किसी भी पारेवारिक फैसले से पहले जीवन साथी की राय जरूर ले. सिंग राशी वालो आज आपका दिन मिला जुला रहेगा, दूसरों के कामों में दखल ना दे, तो अच्छा रहेगा, आज सोचे हुए काम में थोड़ी परेशानी हो सकती है, चात्रों के हाथ बड़ी सफलता लग सकती है. कन्या राशी वालो आज ओफिस में अधिकारी आपकी प्रशंसा करेंगे, विद्यार्थियों को प्रतियोगी परिक्षा में अच्छे अंक प्राप्त होंगे, आपका दामपत्य जीवन अच्छा रहेगा, परिवार में बड़ों से प्यार मिलेगा, सेहत का ध्यान रखें, पेट खराब होने के योग हैं, तुला राशी वालो आज सामाजे कारेयों में आपकी रुची बढ़ेगी, कारेस्थल पर किसी सयोगी से थोड़ा वाद विबाद हो सकता है, आज किसी से बिना वजह उलजने से बचें और अपनी वाणी पर सयम रखें, सेहत के मामले में ब धन लाब हो सकता है, दोस्तों के साथ मज़िदार समय भी देगा, धनु राशी वालो आज आपका दिन पैवरेवल रहेगा, जीवन साथी के साथ कहीं बाहर जाने का प्रोग्राम बना सकते हैं, करियर में तरक्की के योग बन रही हैं, जरतमंद की मदद कर सकते हैं, शाम आपको कान का दर्द परेशान कर सकता है, मकर राशी वालो आज आपका दिन ठीक ठाक रहेगा, किसी मसले को लेकर आप और आपके जीवन साथी में असहमती हो सकती है, कोई जरूरी काम पूरा करने में समय लग सकता है, घर से निकलने से पहले अपनी मात पेता का आशीरवा फाइदा देने वाला है, आपके मन मताबित काम पूरा होंगे, मीन राशी वालो आज आपका दिन बेहतिरिन रहेगा, आप नए काम की प्लानिंग कर सकते हैं, परिवार में चले आ रहीं, समस्या हलो हो सकती है, आपके वेभार से लोग बेहत प्रभावित होंगे